बात हम कर रहे थे कि क्या सारे फंक्शंस का इन्वर्स मौजूद होता है? जी नहीं, सभी फंक्शन का इन्वर्स हो, inverse function हो, ऐसा ज़रूरी नहीं है। इसी एग्जाम्पल के थ्रू हम अब इस चीज़ को समझते हैं। सबसे पहले अगर आपको याद हो फंक्शन की डेफिनेशन, फंक्शन की डेफिनेशन में दो चीज़ें कही गई थी। क्या-क्या कही गई थी फंक्शन के डेफिनेशन में? कही गई पहली चीज़ ये थी कि जो फर्स्ट वाला फर्स्ट वाला जो सेट होता है उस फर्स्ट वाले सेट का कोई भी एलिमेंट खाली नहीं रहना चाहिए। फर्स्ट वाले सेट का कोई भी एलिमेंट खाली नहीं रहना चाहिए, ये पहली चीज़ कही गई थी। और सेकंड चीज़ ये कही गई थी कि जो सेकंड वाला सेट है उस सेकंड वाले सेट के हर एक एलिमेंट से वो यूनिकनेस में जुड़ा हुआ रहना चाहिए, अद्वितीय अवयव से जुड़ा रहना चाहिए। यानी सेट ए के सभी एलिमेंट्स सेट बी के किसी यूनिक एलिमेंट के साथ जुड़ने चाहिए, किसी अद्वितीय अवयव के साथ जुड़े रहने चाहिए। ये बात सही है, फंक्शन हमने उसी को कहा था। अब जरा इस फंक्शन को देखिए और ये बताइए कि ये किस टाइप का फंक्शन है। हमने टाइप्स ऑफ फंक्शन भी पढ़ा है, तो टाइप्स ऑफ फंक्शन में अगर आप इसको ध्यान से देखें तो आप ये पाएंगे कि ये फंक्शन जो है वन वन फंक्शन है। हमने टाइप्स में पढ़ा था। सबसे पहले आप इस बात को ध्यान से समझिएगा कि अगर कोई भी फंक्शन है, टाइप्स किसके? फंक्शन के। फंक्शन में अगर कोई भी फंक्शन है तो या तो वो वन वन होगा या मेनी वन होता है। कोई भी दुनिया का कोई भी फलन हो, वो फलन या तो अपने आप में वन वन होगा या मेनी वन होगा। अगर वन वन है तो मेनी वन नहीं होगा और वन वन नहीं है मतलब मेनी वन होगा। वन वन को हिंदी में हम लोग कहते थे एकाकी फलन और मेनी वन को कहते थे बहु एक फलन कहते थे। इसके अलावा हमने सेकंड में पढ़ा था या तो फंक्शन ऑन टू होता है या इनटू होता है। या तो फंक्शन ऑन टू होता है या इनटू होता है, दोनों एक साथ तो हो ही नहीं सकते। ऑन टू और इनटू कैसे पता चलता था? ऑन टू और इनटू पता चलता है हम सेकंड वाले सेट से। सेकंड वाले सेट में अगर कोई भी एलिमेंट बच गया, खाली बच गया, जो किसी भी एलिमेंट के साथ, एक के किसी एलिमेंट के साथ अगर नहीं जुड़ा है तो है इनटू, और अगर सेकंड वाले सेट में कोई भी एलिमेंट खाली नहीं बचा तब है वो ऑन टू।
अब इन्हीं दोनों चीज़ों को ध्यान में रखते हुए हम बात करते हैं इनवर्स की। इसमें फंक्शन का जो मेन डेफिनेशन था वो ये था कि जो भी आपका फर्स्ट वाला सेट होना चाहिए उस फर्स्ट वाले सेट के सारे के सारे एलिमेंट सेकंड वाले सेट के किसी न किसी एलिमेंट के साथ जुड़े रहने चाहिए। ये थी बात फंक्शन के डेफिनेशन की। अगर मान लीजिए यहाँ पर एक एलिमेंट ई ले लूँ मैं, अगर यहाँ पर एक अवयव ई ले लिया और अब मैं आपसे पूछूं कि ये फंक्शन है क्या, तो आप मना कर दीजिएगा कि साहब ये तो फंक्शन ही नहीं है। क्यों नहीं है? फंक्शन इसलिए नहीं है क्योंकि फर्स्ट वाले सेट में एक एलिमेंट ई है जो कि किसी के साथ नहीं जुड़ा है। फंक्शन का जो डेफिनेशन था, डेफिनेशन में साफ-साफ बताया गया है कि फर्स्ट वाले एलिमेंट में, फर्स्ट वाले सेट में कोई भी एलिमेंट खाली नहीं बचना चाहिए, लेकिन यहाँ तो बच गया। अगर यहाँ बच गया मतलब ये फंक्शन नहीं है। ठीक, अब इसी चीज़ को ध्यान से देखिएगा। अब मैं यहाँ से इसको हटा दे रहा हूँ, ये फंक्शन है कि नहीं है? ये फंक्शन है। क्यों? फंक्शन के डेफिनेशन में जो दो बातें बताई गई थी उन दोनों बातों को ये पूरा कर रहा है। फर्स्ट वाले सेट का सारा का सारा एलिमेंट जुड़ा हुआ है, फर्स्ट वाले सेट में एक भी एलिमेंट खाली नहीं है, ये पहला चीज। और दूसरा चीज, हर एक एलिमेंट किसी एक एलिमेंट, किसी यूनिक एलिमेंट के साथ ही जुड़ा है। यहाँ का कोई भी एक एलिमेंट किसी दो के साथ नहीं जुड़ा है। अगर मैं बी की बात करूं तो बी जो है केवल एक के साथ ही जुड़ा है, बी किसी और के साथ नहीं जुड़ा है। अगर ऐसा होता तो ये फंक्शन नहीं होता। अब, अब ध्यान से देखिएगा, अगर मैं यहां पर फाइव लिख दूं, मान लीजिए कि इसका एक एलिमेंट फाइव हो गया। अब देखिए ये फंक्शन है कि नहीं है। फंक्शन है, क्यों है? फंक्शन के डेफिनेशन में दो बातें जो बताई गई हैं उन दो बातों को ये अभी भी पूरा कर रहा है। कैसे पूरा कर रहा है? क्या बात बताई गई थी पहली वाली फंक्शन के डेफिनेशन में? जो पहला बात बताया गया था वो ये कि सेट ए का, यानी पहले वाले सेट का कोई भी एलिमेंट खाली नहीं रहना चाहिए। देख लीजिए, पहले वाले सेट का कोई भी एलिमेंट खाली नहीं है, सब जो है किसी ना किसी से जुड़े हैं। और दूसरी बात ये बताई गई थी कि फर्स्ट एल फर्स्ट सेट के जितने भी एलिमेंट्स हैं वो किसी ना किसी यूनिक एलिमेंट के साथ जुड़े रहने चाहिए। देख लीजिए जुड़े हैं। अब ये जो फाइव है ये तो सेकंड वाले सेट में है, यानी हमारे कोडोमेन में है। अब कोडोमेन में अगर वो फाइव बच गया है तो इस तरह के फंक्शन को हम इनटू फंक्शन कहते थे। इनटू फंक्शन इसी को तो कहते थे ना, कहते थे। अब अभी ये फंक्शन तो है, है, अब जरा इसके इनवर्स के बारे में सोचिए। इनवर्स में हम क्या करते हैं? इनवर्स में जस्ट हम उसको उलट देते हैं। अगर जस्ट उलट देते हैं तो जरा आप सोच के देखिए, यहाँ पर आपका सेट बी आ जाएगा और यहाँ पर सेट ए आ जाएगा। सेट बी में आपके कौन-कौन से एलिमेंट है? वन है, टू है, थ्री है, फोर है और फाइव है। वन, टू, थ्री, फोर और फाइव। और यहाँ पर आपका ए है, बी है, सी है और डी है। देखिए वन जो है ए से जुड़ा है तो वन को तो आप ए से जोड़ देंगे, टू जो है डी से जुड़ा है तो टू को डी से भी जोड़ दिए, थ्री जो है बी से जुड़ा है तो थ्री को आपने बी से जोड़ दिया, और फोर जो है सी से जुड़ा है तो फोर को आपने सी से जोड़ दिया। क्या फाइव जो है किसी से जुड़ा है? फाइव तो किसी से नहीं जुड़ा है। फाइव अगर किसी से नहीं जुड़ा है तो यहाँ पर भी फाइव जो है किसी से नहीं जुड़ेगा। लेकिन ऐसा करने से क्या अब ये फंक्शन बचा? फंक्शन नहीं है। क्यों? फंक्शन के डेफिनेशन में जो दो बातें बताई गई थी उसमें ये पहले ही बात को पूरा नहीं कर रहा है। पहला बात क्या बताया गया था? पहला बात यही बताया गया था कि जो फर्स्ट वाला सेट है, फर्स्ट वाले सेट में कोई भी एलिमेंट खाली नहीं रहना चाहिए। देखिए यहाँ फर्स्ट वाले सेट में हमारा एक एलिमेंट खाली बच गया। फर्स्ट वाले सेट में हमारा जैसे ही एलिमेंट खाली बचा, हमने मना कर दिया कि साहब ये फंक्शन नहीं है, जबकि बात हम कर रहे हैं कि inverse function होना चाहिए। है inverse function की अगर बात कर रहे हैं तो ये तो अपने आप में फंक्शन ही नहीं है। इसके माध्यम से आप बस इतना समझिए कि दुनिया के सभी फंक्शन का इनवर्स संभव नहीं है। यहाँ पर ये फंक्शन तो था, ए से बी की तरफ अगर बात करें, ए से बी, ये सेट ए है, ये सेट बी है। अगर हम बात करें सेट ए से सेट बी की तरफ तो सेट ए से सेट बी में अपने आप में ये फंक्शन है, लेकिन इस फंक्शन का inverse function संभव नहीं है। ठीक, अब आते हैं, जैसे बात अगर हम करें कि अगर ये साहब ए से बी की तरफ फंक्शन था तो बी से ए में ये इनवर्स क्यों नहीं हो पाया? इनवर्स होने में सबसे बड़ा अड़ंगा किसने लगाया? सबसे बड़ा अड़ंगा फाइव ने लगाया था। इसी फाइव के कारण हमारा मामला अटका। अगर ये फाइव यहाँ नहीं होता, अगर ये फाइव यहाँ नहीं होता तो कितना सुंदर हमारा एक inverse function बन के तैयार होता होता। अर्थात अर्थात भावार्थ ये है कि दुनिया में अगर कोई भी फंक्शन इनटू फंक्शन है तो उस इनटू फंक्शन का inverse function संभव नहीं है। दुनिया में अगर कोई भी इनटू फंक्शन है, दुनिया में इनटू फंक्शन, इनटू फंक्शन को हिंदी में आच्छादित फलन या अंतःक्षेपी फलन कहते हैं। तो अगर आपका फलन आच्छादित है या अंतःक्षेपी है तो उसका प्रतिलोम संभव नहीं होगा। अगर फंक्शन आपका इनटू है तो उसका इनवर्स संभव नहीं होता है। ठीक, अड़ंगा इस फाइव ने अगर लगाया था, जरा इस फाइव को यहाँ से हटा के सोचते हैं। अगर हमने यहाँ से फाइव को हटा दिया रहता तो फाइव तो यहाँ पर भी नहीं आता। फाइव अगर यहाँ पर भी नहीं आता, अब देखिए इधर से उधर में ये फंक्शन है कि नहीं है, बिल्कुल है। अब देखिए इधर से इधर में ये भी फंक्शन है, है ना। फर्स्ट वाले एलिमेंट, फर्स्ट वाले सेट में एक भी एलिमेंट खाली नहीं है, सारे के सारे एलिमेंट जुड़े हुए हैं। और दूसरा, फर्स्ट वाले सेट का हर एक एलिमेंट किसी यूनिक एलिमेंट के साथ जुड़ा है, बन गया inverse function. यानी अगर फंक्शन इनटू है, अगर फंक्शन इनटू है तो उसका इनवर्स संभव नहीं है। यहाँ से जो पहला चीज़ आपको ध्यान रखना है वो ये कि इनवर्स होने के लिए फंक्शन को ऑन टू होना पड़ेगा। इनवर्स होने के लिए फंक्शन को ऑन टू होना चाहिए। ऑन टू कब होता है, क्या होता है ऑन टू में? ऑन टू में रेंज और कोडोमेन इक्वल हो जाता है। रेंज और कोडोमेन इक्वल होता है, यानी यहाँ पर सेकंड वाले में एक भी एलिमेंट खाली नहीं बचता, सब के सब जुड़े रहते हैं, है। तो inverse function होने के लिए हमने जो पहला कंडीशन देखा वो ये देखा कि हमारा फंक्शन जो है ऑन टू होना चाहिए। ऑन टू होना चाहिए मतलब आच्छादक फलन होना चाहिए। ठीक, अब एक और बात करते हैं, एक और बात, ये मान लीजिए ए है, ये मान लीजिए बी है, यहाँ पर हमने लिया वन टू थ्री फोर, यहाँ पर लिया हमने ए और बी। वन को हमने ए से जोड़ा, टू को भी हमने ए से जोड़ दिया, थ्री को हमने बी से जोड़ा, सॉरी, फोर को भी हमने बी से जोड़ा, वन को हमने ए से जोड़ा, टू को हमने ए से जोड़ा, थ्री को हमने बी से जोड़ा और फोर को हमने बी से जोड़ दिया। ध्यान से देखिए, क्या ये फंक्शन है? फंक्शन है कि नहीं है? सेट ए में कोई भी एलिमेंट खाली नहीं है, सारे के सारे जुड़े हैं और सेट ए का हर एक एलिमेंट सेट बी के किसी यूनिक एलिमेंट के साथ जुड़ा है, किसी यूनिक एलिमेंट के साथ जुड़ा है, किसी अद्वितीय अवयव के साथ जुड़ा है। अर्थात अगर मैं बात वन की करूं तो वन किससे जुड़ा है? ए से जुड़ा है। ये वन किसी और से तो नहीं जुड़ा है। बात अगर मैं टू की करूं और पूछूं कि टू किससे जुड़ा है, तो टू ए से जुड़ा है, किसी और से तो नहीं जुड़ा है। तो ये अपने आप में एक फंक्शन है। इस टाइप के फंक्शन को हम क्या कहते हैं? मेनी वन फंक्शन कहा जाता है। बहु एक फलन है ये। ये जो है मेनी वन फंक्शन है, बहु एक फलन है। ठीक, जरा इसके इनवर्स के बारे में सोचते हैं। इनवर्स में क्या होता है? जस्ट उल्टा होता है, यानी यहाँ पर आपका ए और बी आएगा और यहाँ पर आपका वन टू और थ्री फोर आएगा। जैसे हम इस एग्जाम्पल में बात कर रहे थे इनवर्स का, तो इनवर्स में हमने क्या बात किया था? एफ इनवर्स एक्स में एक्स की जगह पर अगर मैं वन डालूं तो मुझे ए मिलना चाहिए। एफ इनवर्स एक्स में एक्स की जगह पर टू डालने पर मुझे डी मिलना चाहिए था, और एफ इनवर्स एक्स में एक्स की जगह पर थ्री डालने पर बी मिलना चाहिए, और एफ इनवर्स एक्स में एक्स की जगह फोर रखने पर सी मिलना चाहिए था। है सेम चीज अब इधर से देखिए, अगर इनवर्स लेते हैं, इसी फंक्शन को अगर मैं इनवर्स कर दूं तो ए किससे किससे जुड़ा है? ए जो है वन से भी जुड़ा है और ए जो है टू से भी जुड़ा है। बी किससे किससे जुड़ा है? बी जो है थ्री से जुड़ा है और बी जो है फोर से जुड़ा है। क्या ये अपने आप में फंक्शन है? फंक्शन होने के लिए दो चीज़ों का ध्यान रखिएगा। पहला, फर्स्ट वाले सेट का सारा एलिमेंट जुड़ा रहना चाहिए। देखिए साहब, फर्स्ट वाले सेट के सारे एलिमेंट जुड़े हैं। और दूसरा, फर्स्ट वाले सेट के हर एक एलिमेंट यूनिक एलिमेंट के साथ जुड़ा हुआ रहना चाहिए। बात अगर मैं ए की करूं तो ए किसके साथ जुड़ा है? ए जो है वन के साथ भी जुड़ा है और यही ए टू के साथ भी जुड़ा है।
यूनिकनेस खत्म हो गई, अद्वितीय अवयव के साथ ये नहीं जुड़ा है। इसका अद्वितीय अवयव केवल एक होता, यहाँ पर दो दो हैं, इसलिए ये अपने आप में फंक्शन नहीं है, नहीं है। यहाँ पर तो फंक्शन था, ये बिल्कुल था, ये फंक्शन है लेकिन इसका इन्वर्स ये नहीं है। ठीक, तो यहाँ से एक और चीज ध्यान में रखिए, मेनी वन फंक्शन का इन्वर्स नहीं होता। दुनिया में अगर आपने मेनी वन फंक्शन लिया है तो उस मेनी वन फंक्शन का inverse function संभव नहीं है। बहु एक फलन का प्रतिलोम फलन संभव नहीं होता। यानी तब कैसे फलन का होता है? वन वन का होता है। आपके फलन को एक ही होना पड़ेगा। देखिए यहाँ ये फंक्शन अपने आप में वन वन है, है तब इसका इन्वर्स संभव हुआ। दुनिया में आपके फंक्शन का इन्वर्स होने के लिए वन वन फंक्शन होना चाहिए और ऑन टू फंक्शन होना चाहिए। दूसरा चीज, पहला था तो ऑन टू और दूसरा वन वन एकाकी, यानी कोई भी फंक्शन ऑन टू है और वन वन है, दोनों हैं, तभी उसका इन्वर्स संभव है। अच्छा, एक बात याद आई, अगर कोई फंक्शन ये दोनों होता है, ऑन टू भी हो और वन वन भी हो, तो उसे हम किसी और नाम से भी बुलाते थे। याद करिए, हमने एक नाम दिया था, याद आया? बाइजेक्टिव। वैसे फंक्शन जो वन वन भी हों और ऑन टू भी हों, हम लोग उसको बाइजेक्टिव फंक्शन के नाम से जानते हैं। आप इस बात को याद रखिए कि दुनिया में बाइजेक्टिव फंक्शंस के ही इन्वर्स मौजूद होते हैं। बाइजेक्टिव फंक्शन का ही inverse function संभव है। अगर हमारा फंक्शन बाइजेक्टिव नहीं है तो हम उसका इन्वर्स भी नहीं निकाल पाएंगे। इस चीज़ को आप ध्यान से समझिए, ठीक।